जिनके साथ आपका रिलेशनशिप स्ट्रांग है उनके साथ और स्ट्रांग होता हुआ दिख रहा है, जो कि एक ब्लेसिंग 2023 में रह सकती है। या मैं कह सकती हूँ कि जो आपका स्ट्रांग कनेक्शन है वो एक ब्लेसिंग आपको लग सकता है कि 2023 में रह रही है। Capricorns कहीं 2023 में मनी, पैसा, फाइनेंसेस से रिलेटेड रह सकती हैं, जहाँ पे देखिए अगर कुछ इश्यूज हैं, कुछ मसले हैं, तो सबका कंट्रोल आप अपने हाथ में लेकर बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंटली, बहुत सिस्टमैटिकली, बहुत ऑर्गेनाइज तरीके से, बहुत डिसिप्लिन तरीके से अपनी वेल्थ, मनी, पैसा, फाइनेंसेस को आप डील कर रहे हैं, ऑर्गेनाइज कर रहे हैं। तो चलिए Capricorns आपकी रीडिंग शुरू करते हैं। इस रीडिंग में आप देखेंगे कि 2023 आपके सन साइन के लिए, आपके डिफरेंट लाइफ के एरियाज के लिए कैसा रहेगा, क्या ब्लेसिंग्स 2023 आपके लिए लेकर आ रहा है, कौन से सिग्निफिकेंट मंथ्स आपके लिए 2023 में रहेंगे, क्या आप लोगों के लिए गाइडेंस रहेगी जिसको फॉलो करके आप अपने लिए 2023 को और बेहतर कर सकते हैं। ये रीडिंग बहुत बहुत एक्साइटिंग रहने वाली है क्योंकि इस रीडिंग में मैंने दो मेजर चेंजेस किए हैं। सबसे पहला, बहुत सारे लोग मुझे नीचे कमेंट सेक्शन पे लिखते हैं कि मैम प्लीज़ आप हमारे सामने कार्ड्स निकाला करें। एक्चुअली मैं तुरंत मेडिटेशन के बाद कार्ड्स निकालती हूँ, उस टाइम पे फ्रेम ऑफ माइंड नहीं होता है कि मैं रिकॉर्ड करूँ, लेकिन इस रीडिंग में जब मैं आपके 2023 के कार्ड्स निकाल रही हूँ, उसको मैंने रिकॉर्ड किया है, आपके साथ शेयर किया है, तो आप अपने कार्ड्स को निकलता हुआ देखेंगे। एंड सेकेंडली, इसमें मैंने हॉरोस्कोप स्प्रेड किया है। हॉरोस्कोप में 12 हाउसेस होते हैं जो आपके लाइफ के डिफरेंट एरियाज़ को रिप्रेजेंट करते हैं। तो बहुत डिटेल में आप जानेंगे कि आपकी लाइफ के डिफरेंट एरियाज़ में 2023 में क्या हो रहा है। And before I start the reading, wish you all a very very happy new year. I really wish कि 2023 आपके लिए ढेर सारी खुशियाँ, ढेर सारा प्यार, ढेर सारी सक्सेस लेकर आए। जो भी आपने अपने लिए गोल्स बनाए हैं 2023 के लिए, उनको आप ज़रूर ज़रूर अचीव करें। और एक वीडियो भी मैंने स्पेसिफिकली 2023 की जनरल एनर्जीज़ के लिए बनाया है, आप चाहें तो उसको भी देख सकते हैं और उसमें टिप्स भी हैं कि कैसे आप अपने लिए 2023 को और बेहतर करें। एंड एक और चीज़ आपसे कहना चाहूँगी कि प्लीज़ प्लीज़ इस रीडिंग को आप एज गाइडेंस लें। जिस भी लाइफ के एरिया के लिए आपको लगे कि भाई बहुत पॉजिटिव कार्ड नहीं है, उसको देख के बिल्कुल भी आपने परेशान नहीं होना है। इनफैक्ट कैसे आप उस लाइफ के एरिया को और बेहतर कर सकते हैं उसके ऊपर आपने ज़्यादा फोकस करना है और इस रीडिंग को आपने एज गाइडेंस लेना है। क्योंकि देखिए इसी इंटेंशन के साथ मैंने ये रीडिंग आपके लिए बनाई है कि ये रीडिंग आपको हेल्प करे जो आप खुद के लिए 2023 में चाहते हैं उसको क्रिएट करने के लिए 2023 को कैसे आप बेहतर कर सकते हैं, उस इंटेंशन के साथ मैंने रीडिंग बनाई है और प्लीज़ आप भी इसी इंटेंशन के साथ इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं आपकी रीडिंग।
तो चलिए Capricorns, आप लोगों के लिए देखें कि 2023 में आपके डिफरेंट लाइफ के एरियाज़ में क्या हो रहा है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि यहाँ पर हम हॉरोस्कोप स्प्रेड कर रहे हैं। हॉरोस्कोप में 12 हाउसेस होते हैं, 12 हाउसेस डिफरेंट लाइफ के एरियाज़ को रिप्रेजेंट करते हैं। तो सबसे पहले राइडर वैट में से मैं 12 कार्ड्स निकालूंगी डिफरेंट हाउसेस के लिए एंड साथ के साथ मैं आपको शॉर्ट में हर हाउस का सिग्निफिकेंस, हर हाउस का रोल भी बताऊंगी। तो आपके कार्ड्स अच्छे से शफल कर लेते हैं Capricorns, कार्ड्स निकालने से पहले। So this is Capricorn 2023 yearly reading. Capricorn year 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 2023 yearly reading. Capricorn 2023 yearly reading. Capricorn year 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 2023 yearly reading. तो फर्स्ट हाउस से शुरू करेंगे। फर्स्ट हाउस सेल्फ का होता है एंड सेल्फ के लिए आपके लिए कार्ड है eight of swords. Second house wealth का होता है, पोजीशंस का होता है एंड एसेट्स का होता है। सेकेंड हाउस के लिए आपके लिए कार्ड है the emperor. Third house siblings का होता है, कैसे आप कम्युनिकेट करते हैं, क्या आप सोच रहे हैं या किस डायरेक्शन में आपकी सोच रह रही है। एंड शॉर्ट ट्रैवल्स भी थर्ड हाउस रिप्रेजेंट करता है। एंड थर्ड हाउस के लिए आपके लिए कार्ड है queen of pentacles. Fourth house माँ का स्थान होता है, हम इसको सुख स्थान भी कहते हैं। Vehicle Property भी हम फोर्थ हाउस से देखते हैं, आपके रेजिडेंस को भी फोर्थ हाउस रिप्रेजेंट करता है और इसके लिए एस ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। फिफ्थ हाउस लव रोमांस का होता है, जो लोग कंसीव करना चाहते हैं उनके लिए भी हम फिफ्थ हाउस को देखते हैं। बच्चों का घर होता है फिफ्थ हाउस एंड एजुकेशन का घर होता है फिफ्थ हाउस, प्लेजर्स का भी घर होता है फिफ्थ हाउस। इसके लिए आपके लिए थ्री ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है। सिक्स्थ हाउस हेल्थ का होता है, जो लोग प्रोफेशन में जॉब करते हैं उनके लिए भी हम सिक्स्थ हाउस देखते हैं। सर्विस टू अदर्स के लिए भी सिक्स्थ हाउस होता है एंड इसके लिए आपके लिए कार्ड है knight of pentacles.
सेवेंथ हाउस मैरिज का होता है, लाइफ पार्टनर का होता है, सेवेंथ हाउस बिजनेस पार्टनर का होता है, पार्टनरशिप्स का ओवरऑल होता है, रिलेशनशिप्स के लिए भी ओवरऑल हम सेवेंथ हाउस देखते हैं और इसके लिए आपके लिए है queen of swords. Eighth house ending and beginning का होता है, तो देखते हैं 2023 में क्या एंड हो रहा है, क्या बिगिन हो रहा है। What is ending, what is beginning for you Capricorns in 2023। Strength. अभी मैं आपको आपकी रीडिंग में डिटेल में समझाऊंगी ये कार्ड्स क्या कह रहे हैं, क्या इनका मतलब है। नाइन्थ हाउस भाग्य स्थान होता है, नाइन्थ हाउस लॉन्ग ट्रैवल का होता है, नाइन्थ हाउस को हम धर्म स्थान भी कहते हैं एस्ट्रोलॉजी में, एंड हायर एजुकेशन भी नाइन्थ हाउस एस्ट्रोलॉजी में रिप्रेजेंट करता है। एक बारी फिर से कार्ड्स को ठीक से कर लेते हैं। तो ninth house, tenth house, eleventh house, twelfth house के लिए कार्ड्स निकालते हैं। तो नाइन्थ हाउस के लिए आपके लिए कार्ड है king of pentacles. Tenth house profession का होता है, करियर का होता है, प्रोफेशनल लाइफ ओवरऑल का होता है, इसको हम कर्म स्थान भी कहते हैं। इसके लिए आपके लिए फाइव ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है। And eleventh house gain house होता है, लाभ स्थान इसको हम एस्ट्रोलॉजी में कहते हैं। सोशल लाइफ को रिप्रेजेंट करता है, फ्रेंड सर्कल को रिप्रेजेंट करता है, सोशल सर्कल को भी रिप्रेजेंट करता है या उसकी बात करता है। इसके लिए द मून का कार्ड है। एंड ट्वेल्थ हाउस हमारे सबकॉन्शियस फियर्स, हमारे अनकॉन्शियस फियर्स का होता है। इससे हम एक्सपेंडिचर, खर्चा देखते हैं, फॉरेन कंट्री से रिलेटेड चीज़ें देखते हैं। इसके लिए आपके लिए द चैरियट का कार्ड है। अब मैं ओशो ज़ेन से ट्वेल्व कार्ड्स निकालूंगी इन्हीं ट्वेल्व हाउसेस के लिए। हाउसेस का सिग्निफिकेंस मैंने बता दिया है, so I am not going to repeat. And अब देखते हैं और डिटेल में इन्हीं बारह घरों के लिए क्या कार्ड्स कहते हैं। ओके, Capricorn मकर राशि, ईयर 2023 Yearly Reading. Capricorn मकर राशि, year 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 2023 Yearly Reading. Capricorn year 2023 Yearly Reading. Capricorn मकर राशि, year 2023 Yearly Reading. Capricorn मकर राशि, year 2023 Yearly Reading. Capricorn मकर राशि year 2023 yearly reading. Capricorn मकर राशि ईयर 2023, Capricorn मकर राशि year 2023 yearly reading. Capricorn मकर राशि year 2023 yearly reading. Capricorn मकर राशि year 2023 yearly reading. Capricorn मकर राशि 2023 yearly reading. Capricorn मकर राशि year 2023 yearly reading. Capricorn मकर राशि year 2023 yearly reading. First house, second house, third house, fourth house, fifth house, sixth house, seventh house, eighth house, ninth house, एक सेकेंड, नाइन्थ हाउस के बाद tenth, eleventh, twelfth houses. Tenth house, eleventh house, twelve house. अब आपके लिए देखेंगे हम Capricorns कि क्या आपके लिए ओवरऑल गाइडेंस है 2023 के लिए, जिसको फॉलो करके आप 2023 को अपने लिए बेहतर कर सकते हैं। Capricorn 2023 overall energies and guidance for year 2023. Capricorn overall guidance for year 2023. Capricorn मकर राशि overall guidance for year 2023. Capricorn मकर राशि overall guidance for year 2023. मकर राशि overall guidance for year 2023. Capricorn मकर राशि overall guidance for year 2023. मकर राशि overall guidance for year 2023. Capricorn मकर राशि overall guidance for year 2023. चलिए Capricorn, सॉरी, आपके लिए गाइडेंस देखते हैं क्या है ईयर 2023 के लिए। Capricorn मकर राशि overall guidance for year 2023। मैं तीन कार्ड्स निकालूंगी Capricorn से यहाँ पे। The first is before completion, Second is the wanderer. I don't know आप कितना रीड कर पा रहे हैं। Third is keeping still. Okay, अब फोकस एरियाज देखेंगे Capricorns आपके लिए 2023 के लिए क्या रहेंगे। Capricorn मकर राशि, focus areas in 2023। Capricorn मकर राशि, focus areas in 2023। Capricorn मकर राशि, focus areas in 2023। Capricorn मकर राशि, focus areas in year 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 2023। Capricorn मकर focus areas in year 2023। Capricorn मकर राशि, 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 focus areas in year 2023। Sun, god of prophecy. I second आपके लिए है element fire. Okay, I'll explain each and every card to you in your reading. Descendant. Okay, अब आपके लिए देखेंगे blessings Capricorns and then significant months and then we start your reading. Capricorn मकर राशि, blessings in the year 2023. Capricorn मकर राशि, blessings in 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 year 2023. इसको मैं इसलिए नहीं रीड कर रही हूँ Capricorns because I want to shuffle the cards अच्छे से before taking out the cards. Capricorn मकर राशि, Blessings in year 2023 Capricorn मकर राशि blessings in year 2023 Capricorn मकर राशि blessings in year 2000 Capricorn मकर राशि blessings in year 2023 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 Capricorn मकर राशि blessings in year 2023। Emerald, बहुत सारे सन साइंस का एमरल्ड आ रहा है। सेकंड ब्लेसिंग है रिंग्स। ओके, थर्ड ब्लेसिंग है योगा। अब देखते हैं Capricorns की क्या आप लोगों के लिए सिग्निफिकेंट मंथ्स हैं 2023 में। Capricorn मकर राशि significant months in 2023 Capricorn मकर राशि significant months in year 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 2023 January, June, December. January, June, December will be the significant months for you Capricorns in 2023. तो ये रहे Capricorns आपके कार्ड्स। एंड now मैं आपसे मिलती हूँ आपकी रीडिंग में और आपको डिटेल में समझाती हूँ कि क्या ये कार्ड्स कह रहे हैं और क्या 2023 में डिफरेंट लाइफ के एरियाज़ में हो रहा है।
तो चलिए Capricorns आपकी रीडिंग शुरू करते हैं और फर्स्ट हाउस से शुरू करेंगे। तो फर्स्ट हाउस के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं eight of swords and harmony. और देखिए जैसे कि मैंने आपको बताया फर्स्ट हाउस सेल्फ को रिप्रेजेंट करता है और यहाँ पे देखिए जहाँ एक कार्ड एक हैप्पीनेस की बात कर रहा है, जॉय की बात कर रहा है, सेटिस्फेक्शन की बात कर रहा है, वहीं दूसरा कार्ड लिमिटेशंस की बात कर रहा है, रिस्ट्रिक्शंस की बात कर रहा है, कंफ्यूजन की बात कर रहा है, किसी लेवल पे किसी तरीके से हेल्पलेस होपलेस भी महसूस करने की बात कर रहा है। क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। कुछ Capricorns के लिए हो सकता है कि 2023 में आपको ऐसा लग रहा है कि बस बहुत हो गया दूसरों के बारे में सोचना, अब you know खुद के बारे में आप सोचना चाहते हैं, अपनी खुशी, अपनी हैप्पीनेस, अपनी जॉय, अपनी एक सुकून, पीस ऑफ माइंड पे आप फोकस करना चाहते हैं और इसी से ही रिलेटेड कुछ इश्यूज, कुछ मसले रह रहे हैं, कुछ लिमिटेशंस रह रही हैं। तो यहाँ पे एक चीज़ Capricorns मैं आपको कहना चाहूँगी कि जो भी हम अपनी लाइफ में किसी भी एरिया में अचीव करना चाहते हैं, सबसे बड़ी रिस्ट्रिक्शन होती है हमारे माइंड के लिमिटिंग थॉट्स, हमारे माइंड के नेगेटिव थॉट्स और नेगेटिव बिलीफ सिस्टम्स। और अगर देखिए अपनी खुशी, अपनी हैप्पीनेस को अचीव करने में इन्हीं थॉट्स को आप पाएँ तो ज़रूर इनको ओवरकम करें। इनफैक्ट मैं कहूँगी कि जब भी भी कुछ भी इशू आप फेस कर रहे हैं, थोड़ा सा पॉज करके अपने माइंड में जो भी बिलीफ सिस्टम है, जो भी थॉट्स हैं, उनको ऑब्जर्व करेंगे तो आप देख पाएंगे कि कैसे आपका माइंड एक गेम आपके साथ खेल रहा है और कैसे आप उसमें उलझ के अपनी जो भी एक अल्टीमेट डिज़ायर है सेल्फ से रिलेटेड उसको नहीं अचीव कर पा रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि सेल्फ से रिलेटेड कुछ इश्यूज, मसले हैं और देखिए अगेन ये मसले, ये इश्यूज सबके लिए डिफ़र कर सकते हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि you know identity crisis है, आप खुद को नहीं समझ पा रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि एक्सटर्नली सेल्फ से रिलेटेड वो अप्रिसिएशन नहीं मिल रहा है जिसकी वजह से आप परेशान हो रहे हैं, या किसी लेवल पे किसी तरीके का एक क्रिटिसिज्म मिल रहा है। अगेन देखिए Capricorns, मैं ये नहीं कह रही हूँ कि ऐसा हो रहा है, मैं यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ एग्जाम्पल दे रही हूँ। और एक्सटर्नली जो भी हो रहा है आप उसको अलाउ नहीं कर रहे हैं कि वो आपकी हैप्पीनेस, आपकी जॉय में इंटरफेयर करे। आपको ऐसे लग रहा है कि बस बहुत हो गया, जो भी लोगों को कहना है या फिर जो भी you know चीज़ें हो रही हैं, आपको अपनी खुशी पे फोकस करना है, आपने सेल्फ को प्रायोरिटाइज करना है। और अगर ऐसा आप कर रहे हैं Capricorns तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि देखिए ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होता है। जितना इम्पॉर्टेंट दूसरों को लव करना, दूसरों को इम्पोर्टेंस देना होता है, दूसरों की खुशी का ख्याल रखना होता है, उतना ही इम्पॉर्टेंट खुद की खुशी का ख्याल रखना भी होता है। देखिए हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी सबसे ज़्यादा हमारी है। अगर हम अपनी खुशी पे नहीं फोकस करते हैं या फिर अगर हम खुद की खुशी को नहीं प्रायोरिटाइज करते हैं तो दूसरा इंसान कभी भी नहीं करेगा। तो देखिए अगेन मैं कहूँगी ऐसा आप कर रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है। और कुछ के लिए हो सकता है कि आप सेल्फ के साथ जो एक रिलेशनशिप है उसको बेटर करना चाह रहे हैं, उसको एनहेंस करना चाह रहे हैं और इसी से ही रिलेटेड कहीं you know आपका माइंड आपको उलझा रहा है या फिर आपका माइंड आपको कंफ्यूज कर रहा है, तो फिर से मैं आपको यही कहूँगी कि माइंड के कन्फ्यूजन में ना आइए, माइंड के गेम्स में ना आइए और you know जो भी आप अपने लिए खुशी अचीव करना चाहते हैं उसको अपना गोल बनाएं, फोकस बनाएं, क्योंकि ये बहुत बहुत इनफैक्ट सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है। और अगर इसी को गोल बना के फोकस करेंगे, किसी चीज़ को डिस्ट्रैक्ट नहीं करने देंगे, किसी कन्फ्यूजन में नहीं पड़ेंगे। और जब मैं बोलती हूँ किसी चीज़ को डिस्ट्रैक्ट नहीं करने देंगे, किसी कन्फ्यूजन में नहीं पड़ेंगे, तो यहाँ पर मैं आप ही के माइंड की बात कर रही हूँ, तो डेफिनेटली आप इसको अचीव भी कर पाएंगे। सेकेंड हाउस के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं the emperor and moment to moment. और देखिए सेकेंड हाउस एस्ट्रोलॉजी में वेल्थ को रिप्रेजेंट करता है, पोजीशंस को रिप्रेजेंट करता है, एसेट्स को रिप्रेजेंट करता है। और सबसे पहली चीज़ देखिए, इस घर के लिए एम्परर के कार्ड के होने का मतलब होता है कोई you know male figure है या फिर कोई इंसान जिनकी मैस्कुलिन एनर्जीज हैं, उनकी तरफ से डायरेक्टली इनडायरेक्टली मनी, पैसे, फाइनेंसेस की तरफ से एक सपोर्ट रह रहा है। और देखिए ये भी सबके लिए डिफर करेगा, कुछ के लिए हो सकता है कि लिटरली you know money, पैसे से रिलेटेड अगेन कोई मैस्कुलिन एनर्जी वाले इंसान हैं जो आपको हेल्प कर रहे हैं। ये फादर भी हो सकते हैं, मदर भी हो सकती हैं, क्योंकि देखिए मदर की अगर मैस्कुलिन एनर्जीज हैं तो यहाँ पे मदर भी हो सकती हैं। कुछ के लिए ब्रदर हो सकते हैं, कुछ के लिए स्पाउस हो सकते हैं, कुछ के लिए फ्रेंड कुलीग हो सकते हैं, कोई भी हो सकते हैं। अगेन जो लिटरली मनी, पैसा, फाइनेंसेस से रिलेटेड आपको हेल्प कर रहे हैं, सपोर्ट कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है मेंटल इमोशनल सपोर्ट कर रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि आपको एक डिसिप्लिन you know इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड लाने में गाइड कर रहे हैं, या फिर देखिए किसी भी और तरीके से मनी फाइनेंसेस से रिलेटेड आपको गाइडेंस दे रहे हैं, काउंसिल कर रहे हैं, एडवाइस दे रहे हैं। तो अगेन मैं कहूँगी कि किसी मैस्कुलिन एनर्जीज वाले इंसान की तरफ से डायरेक्टली इनडायरेक्टली मनी, पैसा, वेल्थ, एसेट्स, पोजीशंस के लिए एक सपोर्ट, एक कोऑपरेशन रह रहा है। कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि कोई बड़ी चीज़ आप खरीदना चाह रहे हैं और वो आपको गाइड कर रहे हैं। और देखिए ओवरऑल के लिए देखें तो आपकी कहीं एम्परर वाली एनर्जीज Capricorns कहीं 2023 में मनी, पैसा, फाइनेंसेस से रिलेटेड रह सकती हैं, जहाँ पे देखिए अगर कुछ इश्यूज हैं, कुछ मसले हैं, तो सबका कंट्रोल आप अपने हाथ में लेकर बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंटली, बहुत सिस्टमेटिकली, बहुत ऑर्गेनाइज तरीके से, बहुत डिसिप्लिन तरीके से अपनी वेल्थ, मनी, पैसा, फाइनेंसेस को आप डील कर रहे हैं, ऑर्गेनाइज कर रहे हैं। और जैसे कि मैंने आपको कहा कि एक डिसिप्लिन आप मनी से रिलेटेड लाते हुए दिख रहे हैं, स्पेशली पीछे अगर आप बिना सोचे समझे खर्च कर रहे थे, कोई सिस्टम नहीं था, आप बहुत कैजुअल चीज़ों को लेकर हो रहे थे, आप बिल्कुल भी अगेन मैं कहूँगी सोच नहीं रहे थे, बहुत हैपहैजर्ड तरीके से या बहुत you know उल्टी सीधी चीज़ें मनी से रिलेटेड चल रही थी, कुछ आपने अटेंशन ही नहीं दिया था। अगर you know उस केस में भी, और अगर दे रहे थे तो फिर और ज़्यादा। अगेन एक डिसिप्लिन, एक सिस्टमैटिक तरीके से आप चीज़ों को करते हुए दिख रहे हैं, एक you know organise तरीके से आप चीज़ों को करते हुए दिख रहे हैं, और एक फिर से मैं कहूँगी डिसिप्लिन आता हुआ दिख रहा है। एंड कहीं देखिए मोमेंट टू मोमेंट का कार्ड कहता है बहुत संभल संभल के चल रहे हैं, बहुत कॉशियस हो रहे हैं, बहुत कॉन्शियस हो रहे हैं। अगेन मैं कहूँगी कि पीछे अगर कैजुअल थे तो भी और अगर नहीं थे तो भी कहीं 2023 में बहुत ज़्यादा आप अटेंटिव होते हुए दिख रहे हैं, बहुत ज़्यादा आप you know ख्याल रखते हुए दिख रहे हैं, एक कैजुअल अप्रोच बिल्कुल भी नहीं आप रखते हुए दिख रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है एक से ज़्यादा चीज़ों पे आप खर्चा कर रहे हैं, एक से ज़्यादा सोर्स ऑफ इनकम है और उनको कहीं आप बैलेंस कर रहे हैं और उन्हीं को बैलेंस करने से रिलेटेड भी एक डिसिप्लिन आप मेंटेन करते हुए दिख रहे हैं। थर्ड हाउस के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं queen of pentacles and schizophrenia. Third house siblings को रिप्रेजेंट करता है, शॉर्ट ट्रैवल्स को रिप्रेजेंट करता है, कैसे आप कम्युनिकेट करते हैं, कैसे आप सोचते हैं, आपकी थिंकिंग को भी थर्ड हाउस रिप्रेजेंट करता है। और यहाँ पे देखिए थर्ड हाउस के लिए queen of pentacles and schizophrenia के कार्ड्स कहते हैं कि कहीं you know एक बहुत प्रैक्टिकल रियलिस्टिक तरीके से इन्हीं सब चीज़ों में आप रहते हुए दिख रहे हैं, या फिर प्रैक्टिकल रियलिस्टिक अप्रोच ज़्यादा इन्हीं चीज़ों के लिए रहती हुई दिख रही है। सबसे पहले सिबलिंग्स की बात करें तो यहाँ पे स्किज़ोफ्रेनिया का कार्ड कहता है या तो आपके सिबलिंग किसी ऐसी सिचुएशन में है जहाँ पे वो बहुत स्टक महसूस कर रहे हैं, बहुत अटका हुआ महसूस कर रहे हैं और आप कहीं Capricorns एक बहुत प्रैक्टिकल रियलिस्टिक तरीके से उनको सपोर्ट कर रहे हैं, उनको हेल्प कर रहे हैं। कुछ Capricorns के लिए लिटरली हो सकता है कि आप फाइनेंशियल हेल्प भी, मनी से रिलेटेड हेल्प भी उनको कर रहे हैं इस सिचुएशन में से बाहर निकालने के लिए। कुछ के लिए हो सकता है Capricorns की आप अगर किसी सिचुएशन में स्टक हो रहे हैं, अटका हुआ महसूस कर रहे हैं, तो आपके सिबलिंग्स कहीं you know money, पैसा या फिर अदरवाइज प्रैक्टिकल रियलिस्टिक तरीके से आपको सपोर्ट कर रहे हैं, उन स्टक एनर्जीज में से बाहर निकाल रहे हैं। ओवरऑल के लिए अगेन कुछ Capricorns के लिए हो सकता है कि आपके और आपके सिबलिंग के बीच में कुछ एनर्जी स्टक हैं और कहीं बहुत प्रैक्टिकल रियलिस्टिक तरीके से आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक उसको डील कर रहे हैं और देखिए फिर से मैं कहूँगी सिबलिंग से रिलेटेड कहीं बहुत एक प्रैक्टिकल रियलिस्टिक डीलिंग्स या फिर अप्रोच रहती हुई दिख रही है। और कुछ Capricorns के लिए ये भी हो सकता है कि मनी पैसे का आदान प्रदान हो रहा है, कोई भी रीज़न हो सकता है। यहाँ पे कार्ड्स के हिसाब से देखिए मुझे ज़्यादा लग रहा है कि किसी सिचुएशन में या वो अटक रहे हैं या आप अटक रहे हैं और कहीं देखिए या तो मनी पैसे की तरफ से फिर से मैं कहूँगी या प्रैक्टिकल रियलिस्टिक तरीके से हेल्प कर रहे हैं बाहर निकालने के लिए। और देखिए शॉर्ट ट्रैवल्स का भी ये घर होता है, तो बहुत ज़्यादा शॉर्ट ट्रैवल आप नहीं करते हुए दिख रहे हैं। मैं ये नहीं कहूँगी कि बिल्कुल भी शॉर्ट ट्रैवल्स नहीं हो रही हैं, क्योंकि देखिए आजकल शॉर्ट ट्रैवल्स बहुत कॉमन हैं, लेकिन जितनी होती हैं उससे कम हो रही हैं या उतनी ही हो रही हैं, उससे ज़्यादा बढ़ती हुई शॉर्ट ट्रैवल्स नहीं 2023 में दिख रही हैं। हाउ यू कम्युनिकेट, तो बहुत एक प्रैक्टिकल, बहुत एक रियलिस्टिक तरीके से आपके कम्युनिकेशंस रहते हुए दिख रहे हैं। और देखिए कम्युनिकेशन से कनेक्शंस भी आते हैं, तो जो भी लोगों से आप कनेक्ट कर रहे हैं कहीं बैक ऑफ द माइंड में आपके या उनके बहुत एक प्रैक्टिकल रियलिस्टिक चीज़ें रह सकती हैं। यानी कि देखिए आप बहुत इमोशनल नहीं हो रहे हैं, बहुत सेंटिमेंटल नहीं हो रहे हैं, या फिर जिनसे आप कनेक्ट कर रहे हैं वो भी कहीं आपको लेकर बहुत इमोशनल, बहुत एक you know sentimental नहीं हो रहे हैं। और आपका कम्युनिकेशन भी अगेन मैं कहूँगी कि प्रैक्टिकल रियलिस्टिक रहता हुआ दिख रहा है। And you know how you are thinking, तो फिर से प्रैक्टिकल रियलिस्टिक तरीके से आपकी थिंकिंग भी रहती हुई दिख रही है। एंड देखिए कहीं मनी पैसा भी आपकी सोच में, आपके माइंड में, आपकी थिंकिंग में रहता हुआ दिख रहा है। कैसे मनी से रिलेटेड एक स्टेबिलिटी आए, कैसे मनी से रिलेटेड एक सिक्योरिटी आए, कैसे फाइनेंशियली आप अपने आप को और स्ट्रॉन्ग करें, ये एक आपकी सोच में ब्रॉडर लेवल के लिए 2023 में ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है। फोर्थ हाउस के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं ace of pentacles and breakthrough. Fourth house माँ का स्थान होता है, सुख स्थान होता है, व्हीकल की बात करता है, प्रॉपर्टी की बात करता है, आपके रेजिडेंस की बात करता है, आपके मदर कंट्री को भी रिप्रेजेंट करता है। और देखिए यहाँ पे एस ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड सबसे पहली चीज़ कहता है कि इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड कोई नई बिगनिंग, कोई नई शुरुआत 2023 में हो रही है। और जो भी लिमिटेशंस, जो भी रिस्ट्रिक्शंस थी, उनको कहीं आप तोड़ते हुए दिख रहे हैं, उनसे कहीं आप बाहर निकलते हुए दिख रहे हैं। बहुत ब्यूटीफुल एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। अब देखिए सबसे पहले अगर हम मदर की बात करें तो यहाँ पर ये कार्ड्स कहते हैं कि मदर की तरफ से फाइनेंशियल हेल्प, फाइनेंशियल सपोर्ट आपको 2023 में मिल सकता है। मदर आपके ऊपर खर्चा कर रही हैं या फिर से मैं कहूँगी पैसे से रिलेटेड कोई हेल्प कर रही हैं, या फिर कोई एक्सपेंसिव गिफ्ट भी हो सकता है आपको दे रही हैं। और कुछ Capricorns के लिए हो सकता है कि आपकी ऐसी एनर्जीज आपकी मदर के लिए हैं, यानी कि आप उन पे पैसे से रिलेटेड खर्चा कर रहे हैं या फिर मनी, पैसे से रिलेटेड आप उनको सपोर्ट कर रहे हैं, आप उनको कोई एक्सपेंसिव गिफ्ट दे रहे हैं। और कहीं देखिए मदर की तरफ से एक स्टेबिलिटी, एक सिक्योरिटी भी आपको मिलती हुई दिख रही है या फिर आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं। एंड देखिए जो भी लिमिटेशंस, जो भी रिस्ट्रिक्शंस थी, अगेन मदर से रिलेटेड, यहाँ पे सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि आपके माइंड में कोई नेगेटिव थॉट था या फिर आप कुछ महसूस कर रहे थे जो आपको लिमिट कर रहा था, स्पेशली मदर से रिलेटेड, तो वो कहीं ठीक होता हुआ दिख रहा है। एंड सिमिलरली आपकी मदर के माइंड में भी अगर आपके लिए कोई फीलिंग थी, कोई नेगेटिव फीलिंग या फिर कुछ भी वो आपके बारे में गलत सोच रहे थे, तो उसमें से वो बाहर निकलते हुए दिख रहे हैं। और देखिए बहुत आपका बॉन्ड उनके साथ और ज़्यादा strong, and when I say strong तो स्टेबल और सिक्योर ज़्यादा मुझे रहता हुआ दिख रहा है 2023 में। रेजिडेंस की बात करें तो देखिए नया घर जो लोग लेना चाह रहे हैं, चेंज ऑफ रेजिडेंस तो मैं नहीं कहूँगी, बट येस देखिए एक घर से रिलेटेड भी कुछ नया होता हुआ दिख रहा है, क्योंकि ये जनरल रीडिंग है तो कुछ के लिए हो सकता है आप नया घर ले रहे हैं, घर को नए तरीके से रेनोवेट कर रहे हैं, घर के ऊपर खर्चा कर रहे हैं। एंड देखिए घर से रिलेटेड भी जो भी रिस्ट्रिक्शंस थी उनको भी आप तोड़ के उनमें से बाहर निकलते हुए दिख रहे हैं। ये भी सबके लिए डिफ़र करेगा। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि आपके घर में बहुत रूल्स थे, रेगुलेशंस थे कि ऐसे मत करो, ये मत करो, इतने बजे घर से बाहर जाओ। अगेन देखिए जो मेरे माइंड में आ रहा है मैं कह रही हूँ, सबके रूल्स, सबके रेगुलेशंस डिफ़र कर सकते हैं। यहाँ पे मैं आपको सिर्फ और सिर्फ एग्जाम्पल दे रही हूँ। तो जो भी रूल्स रेगुलेशंस थे जो आपको लिमिट करते थे, जो आपको रिस्ट्रिक्ट करते थे, you know suffocate करते थे, घुटन देते थे, उनको आप तोड़ते हुए बाहर जा रहे हैं। एक फ्रीडम you know घर से रिलेटेड, घर के रूल से रिलेटेड, रेगुलेशन से रिलेटेड आता हुआ दिख रहा है। और देखिए एक नई बिगनिंग अगेन घर से रिलेटेड होती हुई दिख रही है। और मेरे लिए पॉसिबल नहीं है Capricorns की मैं सबके लिए पिन पॉइंट करूं कि क्या नई बिगनिंग हो रही है, बट मैं आपको इतना ज़रूर कह सकती हूँ जो भी नई बिगनिंग हो रही है वो एक स्टेबिलिटी, सिक्योरिटी लेकर आ रही है, वो कहीं एक फ्रीडम लेकर आ रही है, वो जो भी बंधन है, रिस्ट्रिक्शंस हैं, उनसे आपको बाहर निकाल रही है। और देखिए जो भी लोग प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हैं 2023 में, उनके लिए 2023 की एनर्जीज बहुत बहुत कंड्यूसिव हैं। प्रॉपर्टी से आपको गेन होता हुआ दिख रहा है, प्रॉपर्टी से आपको फ़ायदा होता हुआ दिख रहा है और कोई प्रॉपर्टी हो सकता है आप खरीद भी रहे हैं, स्पेशली जो लोग बहुत ज़्यादा खरीदना चाहते हैं, नहीं तो प्रॉपर्टी से रिलेटेड आपको गेन डेफिनेटली 2023 में होता हुआ दिख रहा है।
एंड जो लोग व्हीकल खरीदना चाहते हैं, देखिए बहुत ज़्यादा अगर आप चाह रहे हैं आप खरीद पाएंगे। मैं आपको यही कहूँगी कि आपके पास पैसे होंगे, अब आप खरीदें ना खरीदें ये आपकी चॉइस होगी, लेकिन अगेन आपके पास पैसे होंगे, अगर आप बहुत ज़्यादा खरीदना चाहें तो आप खरीद सकते होंगे। लेकिन मुझे लगता नहीं Capricorns कि आप खरीदेंगे, क्योंकि यहाँ पे व्हीकल का कार्ड नहीं है। लेकिन फिर से मैं कहूँगी अगर आप बहुत खरीदना चाहते हैं तो ज़रूर खरीद लेंगे। और देखिए कहीं चौथा घर सुख स्थान भी होता है और यहाँ पर मनी, पैसा, स्टेबिलिटी, फ्रीडम, इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड एक सुख, एक हैप्पीनेस ज़्यादा 2023 में रहती हुई दिख रही है। फिफ्थ हाउस के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं three of wands and postponement. Fifth house love romance को रिप्रेजेंट करता है, क्रिएटिविटी को रिप्रेजेंट करता है, प्लेजर्स की बात करता है। जो लोग कंसीव करना चाहते हैं उसके लिए भी हम फिफ्थ हाउस को देखते हैं। फिफ्थ हाउस कहीं एजुकेशन का भी घर होता है, पढ़ाई लिखाई का भी घर होता है। तो सबसे पहले अगर हम पढ़ाई लिखाई की बात करें तो कहीं देखिए पढ़ाई लिखाई से रिलेटेड आप या तो लॉन्ग टर्म के बारे में सोच रहे हैं, दूर अंदेजी से चीज़ों को डील कर रहे हैं, या फिर कुछ के लिए हो सकता है कि आप कहीं you know अपनी सिटी, अपने शहर, अपनी कंट्री से दूर जाके पढ़ाई करना चाहते हैं और उसके बारे में आप सोच रहे हैं, उससे रिलेटेड प्लानिंग कर रहे हैं। कुछ चीज़ें पोस्टपोन होती हुई दिख रही हैं, कुछ चीज़ें डिले होती हुई दिख रही हैं। और कुछ Capricorns, देखिए मैं फिर से बहुत स्ट्रेस दे के आपको कह रही हूँ कि कुछ Capricorns के लिए स्पेशली जिनकी पढ़ाई में इश्यूज और प्रॉब्लम्स चल रहे हैं उनके लिए ब्रेक आ सकता है। सबकी बात नहीं कर रही हूँ, लेकिन ओवरऑल के लिए देखिए कहीं एक फ्यूचर पे आप ज़्यादा फोकस करते हुए दिख रहे हैं, यानी कि जो भी आप पढ़ रहे हैं आपको लग रहा है भाई फ्यूचर में कैसे आपको एक फ़ायदा हो, उससे रिलेटेड प्लानिंग कर रहे हैं। और कहीं एक अकेलापन आप महसूस कर रहे हैं, कहीं देखिए बहुत फोकस आप नहीं उतना कर पा रहे हैं, कुछ चीज़ें डिले हो रही हैं, कुछ चीज़ें पोस्टपोन हो रही हैं और हो सकता है कि आप बहुत ज़्यादा, अगेन मैं कहूँगी, ध्यान अपनी पढ़ाई पे नहीं दे रहे हैं, आप कहीं फ्यूचर की प्लानिंग करने पे ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। और अगर ऐसा आप पाएँ Capricorns तो ज़रूर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि देखिए जो एक चीज़ हमारे हाथ में है ना वो प्रेजेंट मोमेंट है। पास्ट निकल गया, जितनी भी कोशिश कर लें नहीं आएगा। फ्यूचर को अगर आप बेहतर करना चाहते हैं तो प्रेजेंट मोमेंट को अच्छे से जिएं, अच्छे से इस पे अटेंशन दें, इसको अच्छे से you know अपना बेस्ट दें, फ्यूचर आपका खुद ही बेहतर हो जाएगा। तो देखिए मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आप प्लानिंग ना करें, प्लानिंग करना बहुत अच्छी बात है, लेकिन इतना ज़्यादा फ्यूचर पे फोकस ना करें कि प्रेजेंट में चीज़ों को आप you know attention नहीं दे पा रहे हैं, आप उनके लिए एक बेस्ट एफर्ट नहीं दे पा रहे हैं। तो इस चीज़ का ख्याल रखें।
जो लोग लव रोमांस के हिसाब से देख रहे हैं, देखिए आपके लिए भी कुछ चीज़ें डिले होती हुई दिख रही हैं और कहीं देखिए कुछ के लिए लिटरली हो सकता है एक डिस्टेंस आ रहा है और डिस्टेंस कहीं इसलिए नहीं आ रहा कि परेशानी हो रही है या फिर you know breakup हो रहा है, बहुत कम के लिए हो सकता है। लेकिन कहीं देखिए आ, शायद आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक ट्रैवल कर रहे हैं, उस वजह से डिस्टेंस आ रहा है और कहीं लव रिलेशनशिप में भी एक अकेलापन आप ओवरऑल के लिए महसूस कर सकते हैं। अब मैं ये नहीं कह रही हूँ कि सब Capricorns के you know love life में ब्रेकअप हो रहा है, प्रॉब्लम हो रही है, please I am not saying that. कभी कभी देखिए अपने पार्टनर के साथ होते हुए भी हम एक अकेलापन महसूस करते हैं, तो कहीं देखिए या तो एक अकेलापन आप चाह रहे हैं या महसूस कर रहे हैं और कहीं लव लाइफ से रिलेटेड भी फ्यूचर के बारे में आप ज़्यादा सोच रहे हैं कि भाई जो भी ये रिलेशनशिप है इससे फ्यूचर आपका कैसा रहेगा और इसमें आपका फ्यूचर रहेगा या नहीं रहेगा, तो इस तरीके की सोच रह सकती है। नटशेल में देखिए आप कहीं अपनी लव लाइफ से रिलेटेड लॉन्ग टर्म गोल्स बनाते हुए दिख रहे हैं, आप कहीं फ्यूचर के बारे में ज़्यादा सोचते हुए दिख रहे हैं और कुछ के लिए हो सकता है किसी चीज़ का इंतज़ार कर रहे हैं अपनी लव लाइफ से रिलेटेड, या आपके पार्टनर कह रहे हैं कि अभी उन्हें और ज़्यादा समय चाहिए, या आप अभी मेंटली रेडी नहीं हैं आगे लेकर जाने के लिए, आपको थोड़ा सा समय चाहिए। तो कहीं देखिए लव रिलेशनशिप में नटशेल में कुछ चीज़ें डिले हो रही हैं, किसी चीज़ का इंतज़ार, किसी चीज़ का वेट कर रहे हैं। ओवरऑल के लिए हो सकता है कुछ लोगों के लिए आप राइट टाइम का ही वेट कर रहे हैं एंड जो लोग कंसीव करना चाहते हैं हो सकता है वो भी डिले कर रहे हैं या फिर डिले हो रहा है, कंसीव उस तरीके से नहीं कर पा रहे हैं। एंड देखिए Pleasure के लिए भी हम फिफ्थ हाउस को देखते हैं तो बहुत ज़्यादा जो भी आपकी लाइफ में चीज़ें हो रही हैं ना उनको आप इंजॉय नहीं कर रहे हैं या फिर नहीं कर पा रहे हैं। कहीं देखिए इसके लिए मेन रीज़न अगेन यही दिख रहा है कि आप प्रेजेंट में जो भी चीज़ें हो रही हैं ना उनको नहीं फोकस कर रहे हैं, आप बहुत ज़्यादा फ्यूचर पे फोकस कर रहे हैं, लॉन्ग टर्म गोल्स बना रहे हैं, लॉन्ग टर्म पे फोकस कर रहे हैं, लेकिन इन द प्रोसेस आप बिल्कुल भी प्रेजेंट मोमेंट को ना इग्नोर करें। जो भी छोटे मोटे प्लेजर्स, खुशियाँ आपकी लाइफ में हैं उनको ज़रूर आप इंजॉय करें, उनमें ज़रूर आप अपने आप को इन्वॉल्व करें, उनसे आप अपने आप को डिप्राइव ना करें, वंचित ना करें। और इस हिसाब से देखिए जब हम फर्स्ट हाउस को देखते हैं तो ये कार्ड्स कहते हैं कि अच्छी चीज़ें आपके आसपास हैं 2023 में, खुशियाँ हैं, हैप्पीनेस है, जॉय है, लेकिन Capricorns आप ही खुद को बहुत ज़्यादा लिमिट कर रहे हैं, आप ही खुद को बहुत ज़्यादा रिस्ट्रिक्ट कर रहे हैं, जिसकी वजह से इश्यूज और मसले रह रहे हैं। तो देखिए अगर ऐसा आप पाएँ Capricorns, इस चीज़ को ज़रूर चेक करके करेक्ट करें।
क्योंकि यहाँ पे देखिए फिफ्थ हाउस के लिए पोस्टपोनमेंट का कार्ड कहता है कि कहीं जो भी प्लेजर्स, खुशियाँ हैं, आप उनमें अपने आप को इन्वॉल्व नहीं कर रहे हैं। कभी-कभी होता है ना, हम खुद को कहते हैं कि जब ये गोल हम अचीव कर लेंगे या फिर जब तक ये गोल हम नहीं अचीव करेंगे तब तक हम जो भी हमारी विशेज़ हैं, डिज़ायर्स हैं, उनके बारे में नहीं सोचेंगे या फिर हम खुल के प्लेजर्स में अपने आप को नहीं इन्वॉल्व करेंगे। और जब हम ऐसा करते हैं ना तो शॉर्ट टर्म में कभी-कभी हमें एक बेनिफिट हो जाता है, लॉन्ग टर्म में हम अपनी एनर्जीज़ को डिप्लीट करते हैं। एंड देखिए एक हेल्दी वे में हेल्दी मोटिवेशन सामने रखना बहुत अच्छी बात होती है, लेकिन जब इस चीज़ को हम ओवर कर लेते हैं, बिल्कुल ही किसी प्लेजर, किसी हैप्पीनेस में अपने आप को नहीं इन्वॉल्व करते हैं, तो फिर मैं अगेन कहूँगी लॉन्ग टर्म में परेशान होते हैं। इस चीज़ का ख्याल आप 2023 में ज़रूर रखें। सिक्स्थ हाउस के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं knight of pentacles and conditioning. Sixth house से हम हेल्थ को देखते हैं, सिक्स्थ हाउस से हम जो भी प्रोफेशनल फ्रंट में जॉब करते हैं, सर्विस करते हैं, उसको भी देखते हैं। और देखिए सिक्स्थ हाउस के लिए knight of pentacles and conditioning के कार्ड्स कहते हैं कि कहीं you know इन्हीं सब चीज़ों को लेकर आप बहुत सेफ, बहुत सिक्योर होते हुए दिख रहे हैं। सबसे पहले जॉब सर्विस की बात करें तो जहां एक तरफ मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड आपको गेन, फ़ायदा होता हुआ दिख रहा है, कहीं एक स्टेबिलिटी, एक सिक्योरिटी रहती हुई दिख रही है, वहीं कहीं देखिए आप बहुत रिजिड, बहुत फिक्सेटेड भी होते हुए दिख रहे हैं। यानी कि कोई अगर अच्छी अपॉर्चुनिटी भी आपको मिले, आप बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, उसको नहीं ले रहे हैं, क्योंकि आपको ऐसा लग रहा है कि भाई स्टेबल होना, सिक्योर होना बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। और कहीं देखिए काफ़ी कॉम्प्रोमाइजेस, काफ़ी एडजस्टमेंट्स भी आप कर रहे हैं। और अगर ऐसा आप पाएँ Capricorns तो देखिए अगेन मैं कहूँगी बहुत अच्छी बात है, लेकिन ओवर इस चीज़ को ना होने दें, क्योंकि देखिए सेफ होके चलना बहुत अच्छी बात होती है, लेकिन इन द प्रोसेस जब लाइफ में हम कैलकुलेटेड रिस्क नहीं लेते हैं तब कहीं एक ग्रोथ, एक प्रोग्रेस भी हम अपनी लाइफ में नहीं ला पाते हैं। तो फिर से मैं कहूँगी इस चीज़ का ख्याल रखें। एंड कंडीशनिंग का कार्ड कहता है कि इसी स्टेबिलिटी, सिक्योरिटी को मेंटेन करने के लिए, इसी you know safe चलने के लिए आप कहीं अपने रियल सेल्फ, अपनी रियल आइडेंटिटी को भी उस हिसाब से नहीं दिखा रहे हैं। आप अपनी real potential, real you know talents, real skills को भी नहीं यूटिलाइज कर रहे हैं। कहीं आपका सेल्फ मुझे दबता हुआ, दबता हुआ is not the correct word, मतलब उतना खुल के बाहर आता हुआ नहीं दिख रहा है। जो भी आपके अंदर एक टैलेंट्स हैं, स्किल्स हैं, वो कहीं you know लोगों को नहीं दिखती हुई दिख रही हैं या बाहर आती हुई नहीं दिख रही हैं, उनको कहीं आप कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हैं। और देखिए इस हिसाब से भी जब हम फर्स्ट हाउस को देखते हैं और फर्स्ट हाउस कहीं सेल्फ की बात करता है, आइडेंटिटी की बात करता है, तो यहाँ पे एट ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि सेल्फ से रिलेटेड आप थोड़े से ज़्यादा हार्ड होते हुए दिख रहे हैं, यानी कि सेल्फ आपका खुल के बाहर नहीं आ रहा है, कहीं you know इसको आप कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हैं। तो यहाँ पे फिर से मैं आपको यही कहूँगी Capricorns कि आप एडजस्टमेंट्स करें, कॉम्प्रोमाइज़ेस करें, लेकिन अपने रियल सेल्फ को ना आप कॉम्प्रोमाइज़ करें। जो भी आपके अंदर एक ट्रू पोटेंशियल है, टैलेंट्स हैं, उनको ज़रूर आप एक्सप्लोर करें। इतना भी सेफ होके ना चलें कि भाई लाइफ ही डल हो जाए, लाइफ ही मोनोटनस हो जाए। और अदरवाइज़ देखिए जॉब के लिए बहुत एक डेडिकेशन दिख रही है, सर्विस के लिए बहुत एक डेडिकेशन दिख रही है, डिवोशन दिख रही है, और फिर से मैं कहूँगी एक स्टेबिलिटी, सिक्योरिटी रह रही है। मनी, पैसा, फाइनेंसेस, मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों की तरफ से भी एक गेन, फ़ायदा और साथ ही साथ स्टेबिलिटी, सिक्योरिटी रह रही है। एंड हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो आप अपनी हेल्थ का बहुत ख्याल रखते हुए दिख रहे हैं। आप हेल्दी न्यूट्रिशियस फूड खाने पे फोकस कर रहे हैं, ओवरऑल के लिए मैं देख रही हूँ। और कहीं आप एक्सरसाइज भी करना चाह रहे हैं या कर रहे हैं, और कहीं देखिए कुछ कॉम्प्रोमाइजेज, एडजस्टमेंट्स भी आपको करने पड़े, वो भी आप कर रहे हैं। हेल्थ आपके लिए प्रायोरिटी रह रही है, हेल्थ आप, हेल्थ पे आप फोकस कर रहे हैं, which is very good thing. And ये था आपके लिए सिक्स्थ हाउस। सेवेंथ हाउस के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं queen of swords and laziness. And देखिए सबसे पहली चीज़ क्वीन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि कहीं सेवेंथ हाउस से रिलेटेड जो भी चीज़ें होती हैं उनके लिए बहुत एक स्ट्रिक्टनेस, बहुत एक डिसिप्लिन, बहुत एक रिजिड, बहुत एक फिक्सेटेड एनर्जीज दिख रही हैं। और सेवेंथ हाउस से जैसे कि मैंने आपको बताया मैरिज आती है सेवेंथ हाउस से, you know हम आपके स्पाउस को भी देखते हैं, पार्टनरशिप सेवेंथ हाउस से आती हैं। यहाँ पे business partnership and life partner दोनों ही अगेन सेवेंथ हाउस से आते हैं, जिनको लेकर आप बहुत रिजिड, बहुत स्ट्रिक्ट, बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड हो रहे हैं। और कुछ के लिए देखिए आपके लाइफ पार्टनर या फिर बिजनेस पार्टनर की भी ऐसी एनर्जीज हो सकती हैं। और यहाँ पे देखिए इमोशंस, फीलिंग्स, सेंटिमेंट्स बिल्कुल बिल्कुल मिसिंग दिख रहे हैं। बहुत लॉजिकली चीज़ों को आप डील कर रहे हैं। इनफैक्ट देखिए एक चीज़ ऐड करना चाहूँगी, इमोशंस, सेंटिमेंट्स, फीलिंग्स अगर हैं भी तो वो सरफेस लेवल पे नहीं आ रहे हैं, क्योंकि देखिए यहाँ पे लेजीनेस का कार्ड अगेन फीलिंग सेंटिमेंट्स की तो बात करता है, लेकिन सरफेस लेवल पे आप नहीं आने दे रहे हैं। बहुत ज़्यादा अपनी इमोशंस को लेके, फीलिंग्स को लेके, अगेन सेंटिमेंट्स को लेके आप स्ट्रिक्ट होते हुए दिख रहे हैं। माइंड से चीज़ों को डील कर रहे हैं, लॉजिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं, बहुत डिटैच्ड तरीके से चीज़ों को डील कर रहे हैं। और देखिए कहीं लेजीनेस के कार्ड को I don't know आप कितना देख पा रहे हैं, अगर आप इस कार्ड को देखना चाहते हैं तो क्लिपिंग जिसमें मैं आपके लिए कार्ड्स निकाल रही हूँ, आप उसको रेफ़र कर सकते हैं। ये कार्ड भी कहीं देखिए एक प्लेजर की बात करता है, बहुत चीज़ों को एंजॉय करने की बात करता है और इसके साथ कहीं क्वीन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड भी कहीं इन्हीं चीज़ों के लिए थोड़ा सा स्ट्रिक्ट, थोड़ा सा you know discipline maintain करने की बात करता है। तो यहाँ पर भी मैं आपको यही कहूँगी, जो भी आप कर रहे हैं बहुत इम्पॉर्टेंट है, लेकिन ओवर इस चीज़ को ना करें। और देखिए कहीं आप कुछ अटैचमेंट्स को भी ख़त्म कर रहे हैं। एंड मैरिज के पॉइंट ऑफ व्यू से जो लोग देख रहे हैं तो देखिए अगर आपकी ऑलरेडी शादी फिक्स हो चुकी है और सब कुछ चल रहा है तो मैं ये नहीं कहूँगी कि मैरिज नहीं होगी, हो जाएगी, लेकिन आप बहुत ज़्यादा you know एक स्ट्रिक्टनेस से चीज़ों को डील कर रहे हैं। आप बहुत इमोशनल अगर हो भी रहे हैं, आप ज़ाहिर नहीं कर रहे हैं, आप बहुत ज़्यादा एक you know attachment के साथ चीज़ों को नहीं डील कर रहे हैं, एक डिटैच्ड अटैचमेंट मैं कहूँगी रखते हुए दिख रहे हैं। और किसी फ़ीमेल का इन्फ्लुएंस रह सकता है, किसी फ़ीमेल की इंटरफेरेंस आपके रिलेशनशिप्स में, आपकी मैरिड लाइफ में एंड you know आपके बिजनेस पार्टनरशिप्स में भी रह सकती है। मैरिड लाइफ में तो रहती हुई दिख रही है, आपके you know relationships में भी रहती हुई दिख रही है। और जो लोग you know on the verge of divorce हैं, डाइवोर्स चाह रहे हैं, मिल नहीं रहा है बहुत टाइम से, उनके लिए डाइवोर्स होता हुआ दिख रहा है। और जिनका अभी शादी से रिलेटेड कुछ भी प्लानिंग नहीं चल रही है, वो सोच रहे हैं भाई 2023 में शादी होगी या नहीं होगी, तो आपके लिए शादी नहीं होती हुई दिख रही है। और रीज़न यही है कि आप शायद करना भी चाहते हैं और नहीं भी करना चाहते, दोनों ही चीज़ें रहती हुई दिख रही हैं। और आप कहीं बहुत लॉजिकली हर चीज़ को डील कर रहे हैं, आप माइंड से चल रहे हैं, आपके माइंड में कुछ चीज़ें हैं कि भाई आपका लाइफ पार्टनर ऐसे ऐसे होना चाहिए और आप बियॉन्ड द पॉइंट उस चीज़ में कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाह रहे हैं। बहुत ब्लंट, बहुत straight forward and you know कुछ लोगों के लिए सरकास्टिक भी आपका या फिर आपके पार्टनर का कम्युनिकेशन रह सकता है। तो देखिए रिलेशनशिप्स में बहुत एक प्यार मोहब्बत, expression of love, expression of feelings नहीं रहता हुआ दिख रहा है। ओवरऑल लॉजिकल अप्रोच रहती हुई दिख रही है आपकी या आपके पार्टनर की। और देखिए रिलेशनशिप में रहते हुए भी एक सिंगल वाली फीलिंग आपको रह सकती है या आपके पार्टनर को रह सकती है। और फिर से मैं कहूँगी कि किसी फीमेल का एक इंटरफेरेंस, एक इन्वॉल्वमेंट कुछ Capricorns के लिए 2023 में रहता हुआ दिख रहा है। एट्थ हाउस के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं integration and strength. And eighth house ending and beginnings को रिप्रेजेंट करता है। तो देखिए सबसे पहली चीज़ अगेन आप लोग I don't know कितना इन कार्ड्स को देख पा रहे हैं, इन दोनों ही कार्ड्स में एनिमल्स हैं, बर्ड्स हैं। तो जिनके भी घर में पेट्स हैं या एनिमल्स से रिलेटेड आपका प्रोफेशन है या फिर किसी भी तरीके से डायरेक्टली इनडायरेक्टली एनिमल से आपका कनेक्शन है, तो इनसे रिलेटेड कोई एंडिंग बिगनिंग रहती हुई दिख रही है। और ओवरऑल के लिए अगर हम इन जनरल देखें तो इंटीग्रेशन का कार्ड कहता है कि कहीं you know आ, किसी तरीके का यूनियन 2023 में आपके लिए रहता हुआ दिख रहा है या फिर यूनियन से रिलेटेड एक एंडिंग बिगनिंग रहती हुई दिख रही है। ये सब के लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि बहुत अगर डिफरेंसेस आपके और आपके रिलेशनशिप्स में आ रहे थे वो एंड हो रहे हैं और कहीं देखिए एक यूनियन हो रहा है, और कुछ के लिए हो सकता है कि यूनियन अगर हो रहा था या फिर देखिए जैसे हमने सेवेंथ हाउस में देखा कि लिटरली जो लोग on the verge of divorce हैं, बहुत ज़्यादा डाइवोर्स चाह रहे हैं, तो कहीं वो यूनियन एंड होके एक you know divorce आता हुआ दिख रहा है या फिर ये यूनियन एंड हो रहा है। ये बहुत बहुत कुछ लोगों के लिए है, स्पेशली जो लोग चाह रहे हैं। ओवरऑल के लिए देखिए किसी भी चीज़ के साथ एक यूनियन जो आप चाह रहे थे वो होता हुआ दिख रहा है, उससे रिलेटेड एक नई बिगनिंग होती हुई दिख रही है। एंड सिमिलरली देखिए स्ट्रेंथ का कार्ड कहता है कि अगर आप पीछे किसी भी चीज़ को लेकर बहुत वीक महसूस कर रहे थे, बहुत कमज़ोर महसूस कर रहे थे, तो देखिए वो चीज़ एक एंड हो रही है और बहुत स्ट्रॉन्ग आप चीज़ों को लेकर होते हुए दिख रहे हैं, बहुत करेजियस, बहुत बोल्ड आप चीज़ों को लेकर होते हुए दिख रहे हैं। इस डायरेक्शन में एक नई बिगनिंग हो रही है। और देखिए वाइस वर्सा भी हो सकता है कि पीछे अगर आप बहुत स्ट्रांग थे, बहुत बोल्ड थे, बहुत करेजियस थे चीज़ों को लेके, वो एंड हो रही है और आप थोड़ा सा चीज़ों को लेकर वीक पड़ रहे हैं। आपकी सिचुएशन है, आप Capricorn ज़्यादा बेहतर जान पाएंगे। यहाँ पे broadly speaking ending, beginning, strength, boldness, courage से रिलेटेड रहती हुई दिख रही है और किसी भी चीज़ को लेकर एक यूनियन से रिलेटेड एक एंडिंग बिगनिंग 2023 में आप लोगों के लिए रहती हुई दिख रही है। नाइन्थ हाउस के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं king of pentacles and creativity. और देखिए नाइन्थ हाउस लक हाउस होता है, भाग्य स्थान इसको हम कहते हैं, धर्म स्थान होता है, स्पिरिचुअलिटी को रिप्रेजेंट करता है। और कहीं नाइन्थ हाउस से हम हायर एजुकेशंस देखते हैं एंड हम लॉन्ग ट्रैवल भी देखते हैं।
तो देखिए सबसे पहले हायर एजुकेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो जो लोग फर्दर स्टडीज़ करना चाहते हैं उनके लिए 2023 बहुत कंड्यूसिव रहता हुआ दिख रहा है। आप you know अपनी हायर एजुकेशन के ऊपर खर्चा करते हुए दिख रहे हैं और उसी से रिलेटेड आपको एक गेन, एक फ़ायदा होता हुआ दिख रहा है, एक हैप्पीनेस रहती हुई दिख रही है। आप इसी चीज़ को बहुत इंजॉय करते हुए दिख रहे हैं और यही चीज़ें कहीं एक कंफर्ट आपकी लाइफ में लाती हुई दिख रही हैं। और देखिए कहीं ओवरऑल के लिए आपको ऐसे लग सकता है Capricorns की मनी, पैसा, टैंजिबल मटेरियलिस्टिक चीज़ों से रिलेटेड, कंफर्ट, लग्जरी से रिलेटेड डेस्टिनी आपका साथ दे रही है, किस्मत आपका साथ दे रही है, लक आपको फेवर कर रहा है। और लॉन्ग ट्रैवल भी देखिए अगर आप करना चाहते हैं आप कर पाएंगे। दोनों ही कार्ड सपोर्टिव एनर्जीज की बात करते हैं। और देखिए लॉन्ग ट्रैवल आपके लिए काफ़ी कंफर्टेबल रहती हुई दिख रही है, काफ़ी you know एक इसको भी आप एंजॉय करते हुए दिख रहे हैं, इसके ऊपर आप खर्चा भी करते हुए दिख रहे हैं। तो देखिए नाइन्थ हाउस से रिलेटेड जो भी चीज़ें आती हैं वो अच्छी रहती हुई दिख रही हैं, स्पिरिचुअल ग्रोथ भी रहती हुई दिख रही है। और देखिए कहीं बहुत प्रैक्टिकल, बहुत रियलिस्टिक होके आप स्पिरिचुअलिटी या फिर रिलीजियस स्पिरिचुअल चीज़ों में भी अपने आप को इन्वॉल्व करते हुए दिख रहे हैं। टेंथ हाउस के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं five of wands and healing. और देखिए टेंथ हाउस कहीं प्रोफेशन की बात करता है, करियर की बात करता है। टेंथ हाउस को हम कर्म स्थान भी कहते हैं। और टेंथ हाउस के लिए five of wands and healing के कार्ड सबसे पहली चीज़ कहते हैं Capricorns कि आप या तो बहुत एक कॉम्पिटिटिव स्पिरिट में हैं या फिर जो भी प्रोफेशन में आप हैं, जो भी आप बिजनेस कर रहे हैं उसी से रिलेटेड काफ़ी एक कंपटीशन रह सकता है। और हम सब जानते हैं Capricorns कि आप लोग बहुत एम्बिशियस होते हैं। और देखिए एम्बिशियस होना अगेन बहुत अच्छी बात होती है, क्योंकि जब तक हम एम्बिशियस नहीं होंगे तब तक हम अपने गोल्स को भी नहीं अचीव कर पाएंगे। लेकिन जब हम ओवर एम्बिशियस होते हैं तब कहीं you know जितना भी हमें मिल रहा होता है उससे हम सेटिस्फाइड नहीं हो पाते हैं और कहीं और और हमें you know एक डिज़ायर रहती है, यानी कि you know और होना चाहिए, और आगे बढ़ना चाहिए, और ग्रोथ होनी चाहिए, और प्रोग्रेस होनी चाहिए। और इसी चक्कर में देखिए एक कॉन्फ्लिक्ट हमारे माइंड में चलती रहती है। इसी वजह से कहीं देखिए एक बहुत कॉम्पिटिटिव वाली स्पिरिट में हम रहते हैं। तो कुछ Capricorns के लिए लिटरली यही एनर्जीज हो सकती हैं जो कि कार्ड्स यहाँ पे बता रहे हैं। और कहीं कुछ के लिए रियली में ही एक्चुअली मतलब बहुत कंपटीशन आपको फेस करना पड़ रहा है। और ओवरऑल के लिए देखिए अगर हम देखें तो एक कॉन्फ्लिक्टिंग एनर्जीज़ हैं। अगेन कुछ के लिए ये कॉन्फ्लिक्टिंग एनर्जीज़ एक्सटर्नल हो सकती हैं, यानी कि प्रोफेशनल फ्रंट में जो भी आप कर रहे हैं वो बहुत आसानी से नहीं मिल रहा है, आप उस, आपको उसके लिए फाइट करना पड़ रहा है।
और कुछ के लिए हो सकता है कि इंटरनली you know कैसे वो एक लेवल अचीव करें, कैसे वो एक मकाम हासिल करें, उसी से रिलेटेड एक कॉन्फ्लिक्ट चल रही है, एक सोच चल रही है। और देखिए क्योंकि फाइव ऑफ वॉन्ड्स के नीचे हीलिंग का कार्ड है एंड हीलिंग काफ़ी एक पॉजिटिव कार्ड है टैरो में, तो जो भी कंपटीशन चल रहा है, कॉन्फ्लिक्ट चल रही है, या फिर छोटे-मोटे इश्यूज, छोटे-मोटे मसले चल रहे हैं, या फिर चीज़ें बहुत आसानी से नहीं मिल रही हैं, वो बहुत ज़्यादा नहीं है, या फिर मैं कहूँगी कि डीपर लेवल के लिए वो आपको परेशान नहीं कर रही हैं। डीपर लेवल के लिए यही एनर्जीज़ कहीं जो भी पीछे इश्यूज़ हुए, जो भी मसले अगर आपके प्रोफेशनल फ्रंट में हुए या नहीं भी हुए, कुछ चीज़ों ने आपको हर्ट किया, उनकी हीलिंग करते हुए दिख रही हैं। यानी कि ये एनर्जीज़ कहीं बेटर एनर्जीज़ या फिर किसी लेवल पे एक हीलिंग लाती हुई दिख रही हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि पीछे जो चीज़ें रहीं उन्हीं को हील करने के लिए बहुत ज़्यादा आप एक कॉम्पिटिटिव स्पिरिट में रह रहे हैं। आपको लग रहा है बस 2023 में वो मकाम एक हासिल करना है, वो लेवल अपने लिए हासिल करना है। और देखिए अगर ऐसा आप अपने आप को पाएँ तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि देखिए जब तक अगेन आप एम्बिशियस नहीं होंगे, आप अपने गोल के लिए मोटिवेटेड नहीं होंगे, एक fighting spirit in a healthy way आप नहीं रखेंगे, तब तक आप अपने गोल को भी नहीं अचीव कर पाएंगे। और इसी तरीके से देखिए कंपटीशन हमेशा ही गलत नहीं होता है। थोड़ा सा आप 2023 में ख्याल रखें कि जो भी कॉम्पिटिटिव स्पिरिट है वो आपको ग्रो करने में हेल्प कर रही है, प्रोग्रेस करने में हेल्प कर रही है, आपका मकसद अचीव करने में हेल्प कर रही है, बहुत अच्छी बात है। लेकिन जहाँ पे भी ज़रा सा भी आपको लगे कि you know इस कॉम्पिटिटिव स्पिरिट की वजह से आप परेशान हो रहे हैं, तो ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। वैसे देखिए आपके कार्ड्स कह रहे हैं कि इसकी वजह से आप परेशान नहीं हो रहे हैं, ये कहीं you know एक हीलिंग एनर्जीज ही आपके लिए या फिर आपके प्रोफेशन के लिए लाती हुई दिख रही है। इलेवेंथ हाउस के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं द मून, द बर्डन. और देखिए इलेवेंथ हाउस कहीं लाभ स्थान होता है एस्ट्रोलॉजी में। इलेवेंथ हाउस से हम फ्रेंड सर्कल और सोशल सर्कल भी देखते हैं और इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड कहीं एक इनसिक्योरिटी, कहीं एक फियर, कहीं एक कन्फ्यूजन रहता हुआ दिख रहा है, जिसकी वजह से एक प्रेशर, एक बर्डन भी 2023 में रहता हुआ दिख रहा है। और यहाँ पे मैं आपको यही कहूँगी Capricorns कि एक्सटर्नली हमारी लाइफ में जो भी हो रहा हो उसको लेकर हम खुद को क्या कहते हैं वही डिटरमिन करता है हम परेशान होंगे या खुश होंगे। आपने देखा भी होगा कुछ लोगों की लाइफ में बड़े कंफर्ट होते हैं, बड़ी लग्जरी होती है, आप उनसे पूछो कैसे हैं तो वो आपको लिस्ट बता देंगे कि वो कितने परेशान हैं। और कुछ लोगों की लाइफ में बहुत इश्यूज, मसले होंगे, आप उनसे पूछो कैसे हैं, बोलेंगे मज़े में हैं, सब कुछ बहुत बढ़िया, और आप हैरान हो जाते हैं कि ये कैसे ऐसे कह पा रहे हैं। तो देखिए यहाँ पर इस एग्जाम्पल को देने का मकसद यही है, कुछ के लिए हो सकता है कि रियल इश्यूज, रियल मसले हैं, जितना गेन आपने एक्सपेक्ट किया उतना गेन नहीं हो रहा है और इसलिए देखिए आप परेशान हो रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है चीज़ें ठीक-ठाक हैं, यानी कि कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई इशू नहीं है, लेकिन इतना एक फियर आपके मन में आ रहा है, इतनी इनसिक्योरिटी आप गेन को लेकर या you know लाभ को लेकर महसूस कर रहे हैं कि एक प्रेशर बिल्डअप हो रहा है। इनफैक्ट मैं कहूँगी दोनों ही सिनेरियो में अगर इश्यूज मसले हैं भी तो आप कहीं उनको बहुत बड़ा अपने माइंड में बना रहे हैं, आप बहुत ज़्यादा उनको you know wrong तरीके से परसीव कर रहे हैं, और अगर नहीं है तो, तो you know आप खुद ही क्रिएट कर रहे हैं, जिसकी वजह से एक प्रेशर रहता हुआ दिख रहा है। आप चीज़ों को क्लियरली देख नहीं पा रहे हैं। और देखिए फिर से मैं कहूँगी कि जो भी लाभ गेन है उससे रिलेटेड प्रेशर टेंशन रह रहा है, लेकिन रीज़न ये नहीं है कि आपको लाभ नहीं हो रहा है। मोस्ट ऑफ द Capricorns के लिए अगर लाभ हो रहा है या नहीं भी हो रहा है, रीज़न या फिर रूट कॉज उसका है कि बहुत एक फियर, बहुत एक इनसिक्योरिटी आपको रह रही है। देखिए बिजनेस में या फिर किसी भी और चीज़ में, रिलेशनशिप्स में देख लें, कभी-कभी हमें इंस्टेंटली रिवॉर्ड नहीं मिलता है, इंस्टेंटली फ़ायदा नहीं होता है और उस चीज़ पे या उस टाइम पे हम बहुत परेशान हो जाते हैं, तो फिर हम अपनी परेशानी को बढ़ाते हैं, या फिर थोड़ा सा भी हमारे हिसाब से चीज़ें नहीं हुई, थोड़ा सा भी उस टाइम पे हमें उस हिसाब से गेन नहीं हुआ और हम डर गए, हमें इनसिक्योरिटी हो गई, तो हम परेशान होते हैं। तो कुछ के लिए ये भी एक you know reason pressure और टेंशन का रह सकता है। तो यहाँ पर देखिए मैं आपको यही कहूँगी कि एक क्लैरिटी लेकर आएँ, जो भी फियर्स एंड सिक्योरिटीज़ हैं उनको आप ओवरकम करें, उनको कहीं you know आप अपने माइंड से बाहर निकालें और एक फिर से क्लैरिटी लेकर आएँ इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड। सिमिलरली देखिए फ्रेंड सर्कल से रिलेटेड या फिर सोशल सर्कल से रिलेटेड भी एक फियर इनसिक्योरिटी 2023 में रहता हुआ दिख रहा है, जिसकी वजह से प्रेशर रह रहा है। मैं फिर से क्लियर कर दूंगी Capricorns कि आपको गेन हो रहा है नहीं हो रहा है, that is not the reason for you know tension and pressure. Friend circle या फिर सोशल सर्कल में अच्छा हो रहा है बुरा हो रहा है, that is again not the reason for pressure and tension. The reason here is कि आप अपने फ्रेंड्स को लेकर, किसी खास फ्रेंडशिप को लेकर बहुत एक फियर इनसिक्योरिटी महसूस कर रहे हैं।
या फिर कोई आपका ग्रुप है, कोई सोशल सर्कल है, उसमें कुछ चीज़ें हो रही हैं, अच्छी या बुरी, उसको लेकर आपको बहुत एक फियर इनसिक्योरिटी हो रही है, जिसकी वजह से एक प्रेशर, एक टेंशन हो रहा है। तो इसको अगर आप ओवरकम कर लेंगे, यानी कि फियर इनसिक्योरिटी को, तो आप प्रेशर को भी ओवरकम कर लेंगे, आप बर्डन को भी ओवरकम कर लेंगे। और देखिए ब्रॉडर लेवल पे देखें तो इस हाउस से रिलेटेड अगेन गेन आता है, लाभ आता है, फ्रेंड सर्कल आता है, सोशल सर्कल आता है। बहुत कुछ ग्रेट नहीं हो रहा है, बहुत कुछ you know मैं कहूँगी अमेजिंग नहीं हो रहा है। आप सोशलाइज नहीं करना चाह रहे हैं या फिर कर भी रहे हैं तो आप उनको बहुत इंजॉय नहीं करते हुए दिख रहे हैं। ट्वेल्थ हाउस के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं the chariot and the outsider. और देखिए ट्वेल्थ हाउस एक्सपेंडिचर का घर होता है, ट्वेल्थ हाउस फॉरेन कंट्री से रिलेटेड जो भी चीज़ें होती हैं उनको भी रिप्रेजेंट करता है। एंड ट्वेल्थ हाउस कहीं हमारे सबकॉन्शियस डीप रूटेड फियर्स की भी बात करता है। तो सबसे पहले खर्चे के हिसाब से देखें तो देखिए या तो आप ट्रैवल पे खर्चा कर रहे हैं या फिर आप गाड़ी खरीद रहे हैं उस पर खर्चा कर रहे हैं, व्हीकल पे खर्चा कर रहे हैं। और कहीं देखिए सरफेस लेवल के लिए बहुत ग्रेट फीलिंग हो रही है, लेकिन डीपर लेवल के लिए इन्हीं चीज़ों पे खर्चा करने की वजह से फाइनेंसेस से रिलेटेड कुछ इश्यूज, कुछ मसले भी रह रहे हैं। और देखिए हमने फोर्थ हाउस में भी देखा था कि कहीं आप इन्हीं सब चीज़ों पे खर्चा कर रहे हैं, यानी कि प्रॉपर्टी, और जो लोग व्हीकल ख़रीदना चाहते हैं उनके लिए भी मनी है व्हीकल ख़रीदने के लिए और व्हीकल ख़रीद रहे हैं। और यहाँ पे देखिए खर्चे के लिए भी लिटरली व्हीकल का कार्ड है। तो फिर से मैं कहूँगी ये चीज़ कंफर्म हो रही है कि व्हीकल जो भी लोग ख़रीदना चाहते हैं वो 2023 में ख़रीद पा रहे हैं, और हो सकता है थोड़ा एक्सपेंसिव व्हीकल आप ख़रीद रहे हैं जिसकी वजह से थोड़ा सा फाइनेंशियली आप टाइट भी हो रहे हैं, जो कि बहुत नॉर्मल भी है। Capricorns बड़ी परचेज़ करते हैं तो थोड़े टाइम के लिए ऐसा रहता भी है। और यहाँ पे देखिए लॉन्ग ट्रैवल के लिए भी मैंने आपको कहा था कि आप लॉन्ग ट्रैवल में खर्चा करते हुए दिख रहे हैं, और वही कहीं ट्वेल्थ हाउस के कार्ड्स भी कंफर्म कर रहे हैं। और आप देख पा रहे हैं कितनी ब्यूटीफुली you know cards interconnected होते हैं। इसीलिए देखिए बहुत सेपरेटली मैं कार्ड्स को नहीं रीड करती हूँ, क्योंकि ओवरऑल कार्ड्स कनेक्ट होके एक स्टोरी बताते हैं। तो देखिए यहाँ पे फिर से मैं कहूँगी कि आप व्हीकल पे खर्चा कर रहे हैं, आप ट्रैवल पे खर्चा कर रहे हैं और ज़्यादा खर्चा कर रहे हैं, इसकी वजह से फाइनेंसेस से रिलेटेड छोटा-मोटा इशू भी रह सकता है। और देखिए हमने यहाँ पर नाइन्थ हाउस में नहीं, एट्थ हाउस में देखा था कि जो लोग you know animals के शौकीन हैं, जैसे पेट्स अपने घर में रखते हैं, तो कुछ के लिए हो सकता है आप कोई पेट भी अपने घर में लेकर आ रहे हैं या फिर पेट्स के ऊपर भी आप अपना ज़्यादा खर्चा कर रहे हैं या फिर आपका ज़्यादा खर्चा पेट्स के ऊपर हो रहा है।
और फॉरेन कंट्री भी ये कार्ड रिप्रेजेंट करता है। तो देखिए फॉरेन ट्रैवल रह रही है, लेकिन अगेन हो सकता है फॉरेन ट्रैवल के लिए आप ज़्यादा खर्चा कर रहे हैं और कहीं उसी की वजह से फाइनेंसेस कहीं you know short पड़ रहे हैं, या फिर आपको बहुत मैनेज करना पड़ रहा है, या फिर आपका हाई हाथ टाइट हो रहा है इसी वजह से। क्योंकि देखिए द आउटसाइडर का कार्ड ओवरऑल के लिए मनी से रिलेटेड कहीं इश्यूज रहने की बात करता है। मैं ये नहीं कहूँगी कि पैसा से रिलेटेड प्रॉब्लम्स हो रही हैं, लेकिन थोड़ा हाथ टाइट होने की बात करता है। और चैरियट का कार्ड कहीं ट्रैवल की बात करता है। तो देखिए इस हिसाब से देखें तो अगेन फॉरेन ट्रैवल आप करते हुए दिख रहे हैं और फॉरेन ट्रैवल पे खर्चा होता हुआ दिख रहा है, उससे रिलेटेड हाथ भी तंग होता हुआ दिख रहा है। जो लोग out of the country settle होना चाह रहे हैं उनकी सेटलमेंट से रिलेटेड कंड्यूसिव एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं, लेकिन फिर वहाँ पे जाकर कुछ इश्यूज, कुछ प्रॉब्लम्स आपको फेस करने पड़ सकते हैं। और इनफैक्ट देखिए इन सब चीज़ों से भी रिलेटेड छोटे मोटे इश्यूज, प्रॉब्लम्स आपको फेस करने पड़ सकते हैं। सबकॉन्शियस फियर्स, अनकॉन्शियस फियर्स और इनसिक्योरिटीज़ की बात करें तो देखिए डीपर लेवल के लिए मनी, पैसे को लेकर ही एक इनसिक्योरिटी रहती हुई दिख रही है। और देखिए और भी कोई चीज़ हो सकती है क्योंकि ये जनरल रीडिंग है जहाँ पे डीपर लेवल के लिए अगेन मैं कहूँगी इनसिक्योरिटीज़ हैं, फियर्स हैं, लेकिन या तो आप बहुत अपफ्रंट होके उनको डील कर रहे हैं कॉन्फिडेंटली, या फिर आप देखिए उनको इग्नोर कर रहे हैं, अवॉइड कर रहे हैं और सरफेस लेवल के लिए किसी को जाहिर नहीं होने दे रहे हैं या खुद के लिए भी एक एक्सेप्टेंस नहीं लेकर आ रहे हैं। तो देखिए अगर ऐसा आप पाएँ Capricorns तो ज़रूर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि देखिए जब तक आप जो इंटरनल फियर्स हैं उनको नहीं ओवरकम करेंगे तब तक एक्सटर्नली अगर आप चीज़ों को हासिल भी कर लेंगे तब भी वो एक हैप्पीनेस, वो एक जॉय आप नहीं महसूस करेंगे। कंप्लीट एक हैप्पीनेस जॉय, हालांकि कंप्लीट हैप्पीनेस जॉय नहीं होती है, लेकिन you know बहुत अच्छे से हर चीज़ को एंजॉय करने के लिए, एक अपने गोल्स, अपने मकसद को भी पूरी तरीके से अचीव करने के लिए, या मैं कहूँगी उनको एंजॉय करने के लिए जो डीप रूटेड फियर्स होते हैं उनको ओवरकम करना बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो इसका आप ख्याल रखें। ओवरऑल ब्लेसिंग्स आप लोगों के लिए देखें Capricorns, तो देखिए इसके लिए आपके लिए सबसे पहला कार्ड है द वॉन्डरर, और ये कार्ड कहीं ट्रैवलिंग की बात करता है, adventure, movement, coping with unfamiliarity, pilgrimage, aloneness, broaden your horizons. तो देखिए यही आपके लिए गाइडेंस है कि आप you know self को और ज़्यादा एक्सपैंड करें, क्योंकि हमने यहाँ पर देखा कि आप अपने सेल्फ को कहीं लिमिट कर रहे हैं, तो broaden your horizons, you know जो भी लिमिटेशंस हैं, रिस्ट्रिक्शंस हैं, उससे बाहर निकलने की कोशिश करें, उससे बाहर भी चीज़ों को देखें। एंड देखिए ट्रैवलिंग तो ट्रैवलिंग हमने देखा कि आप कर रहे हैं 2023 में, और यहाँ पे कार्ड आपको कह रहे हैं कि आपको कोई भी अपॉर्चुनिटी मिले ट्रैवल करने की, किसी भी तरीके के मूवमेंट की, तो उसको ज़रूर आप अवेल करें। और देखिए यहीं पे सेल्फ से रिलेटेड भी एक मूवमेंट लेकर आएँ, आगे बढ़ें, क्योंकि देखिए सेल्फ से रिलेटेड कहीं एक मूवमेंट रुकती हुई मुझे दिख रही है, यानी कि आप उतनी ज़्यादा खुद के लिए एक प्रोग्रेस, खुद के लिए एक ग्रोथ नहीं ला पा रहे हैं, नहीं ला रहे हैं। और मैंने हमेशा कहा है टैरो गाइडेंस के लिए होता है, तो इस रीडिंग को आपने एज गाइडेंस लेना है। और यहाँ पे देखिए गाइडेंस का कार्ड भी बहुत ही क्लियरली मूवमेंट की बात करता है, तो सेल्फ से रिलेटेड भी कैसे और आप ग्रो करें, कैसे और एक प्रोग्रेस हो, उस पर आपने खास ध्यान 2023 में देना है। एंड देखिए हो सकता है कि अनफेमिलियर सिचुएशंस हों, सर्कमस्टांसेस हों, उनके साथ आप बहुत अच्छे से कोप अप करें, इस चीज़ का ख्याल रखें। जो लोग पिलग्रिमेज में जाना चाहते हैं, किसी स्पिरिचुअल रिलीजियस जगह को विजिट करना चाहते हैं, वो ज़रूर एक कॉन्शियस एफर्ट करके जाएं। अलोननेस का कार्ड कहता है कि कहीं you know आप सेल्फ के साथ एक अच्छा रिलेशनशिप करें, जो कि हमने देखिए फर्स्ट हाउस में देखा भी था, और आपके आसपास लोग हैं, बहुत अच्छी बात है, लेकिन you know आप लोगों के ऊपर बहुत ज़्यादा किसी भी चीज़ के लिए डिपेंडेंट ना हो। अपनी खुशी, अपनी हैप्पीनेस या फिर अगेन किसी भी चीज़ के लिए सेल्फ इंडिपेंडेंट आप 2023 में ज़्यादा रहें। एंड सेकेंड आपके लिए गाइडेंस का कार्ड है बिफोर कंप्लीशन। ये कार्ड अनसर्टेनिटी की बात करता है, लॉस ऑफ फेथ की बात करता है, अनस्टेबल कंडीशंस की बात करता है, बी एक्स्ट्रा कॉशियस की भी बात करता है। तो हो सकता है कि 2023 में किसी लेवल पे अनसर्टेनिटी रह रही है, बहुत ज़्यादा सिचुएशंस प्रिडिक्टेबल नहीं है, तो यहाँ पे कार्ड आपको सिर्फ यही मैसेज दे रहा है कि थोड़ा सा आप कॉशियस रहें, थोड़ा सा आप अटेंटिव रहें, किसी भी चीज़ को फॉर ग्रांटेड ना लें, किसी भी चीज़ के लिए बहुत ज़्यादा कैजुअल ना हों। एंड थर्ड आपके लिए है कीपिंग स्टिल। ये कार्ड कहता है meditation, self renewal, composure, detachment, self acceptance, serenity. तो देखिए कैसे खुद के लिए एक पीस ऑफ माइंड ला सकते हैं, उस पर फोकस करें, सेल्फ एक्सेप्टेंस। और यहाँ पे देखिए ट्वेल्थ हाउस के लिए हमने देखा भी कि कुछ चीज़ों के लिए शायद कुछ Capricorns के लिए एक्सेप्टेंस नहीं है, इग्नोर कर रहे हैं, अवॉइड कर रहे हैं। तो देखिए फिर से मैं कहूँगी कि जो भी चीज़ें हैं सेल्फ से रिलेटेड उनके लिए एक्सेप्टेंस लेकर आएँ। फर्स्ट हाउस में अगेन हमने देखा आप अपने आप को लिमिट कर रहे हैं और ये कार्ड सेल्फ रिन्यूअल की बात कर रहा है। तो जो भी पुरानी चीज़ें आपकी ग्रोथ, आपकी प्रोग्रेस को रोक रही हैं, कहीं आगे बढ़ने से आपको रोक रही हैं या किसी भी लेवल पे परेशान कर रही हैं, आप उनको ज़रूर let go करें फ्रेश तरीके से।
अपनी जर्नी 2023 में आप स्टार्ट करें। जो भी पुरानी चीज़ें हैं वो 2022 में ही उनको छोड़ दें। नए साल में जो चीज़ें आपको बॉदर कर रही हैं, परेशान कर रही हैं, अपने साथ ना लेकर जाएं। भले ही वो आपके थॉट्स हैं, भले ही वो आपके रॉन्ग बिलीफ सिस्टम्स हैं, या फिर कोई सिचुएशन, कोई इंसान, कोई जगह है, सबको यहीं पे ही छोड़ दें। एक फ्रेश स्टार्ट आप 2023 में ज़रूर करें। और अब Capricorns आप लोगों के लिए फोकस एरियाज देख लेते हैं। तो देखिए, सबसे पहला कार्ड है सन। सन का कार्ड कहीं ईगो की बात करता है, स्टैमिना, सेल्फ, फादर की बात करता है। और देखिए, हमने अभी देखा ही फर्स्ट हाउस में कि आपको सेल्फ के ऊपर वर्क करने की ज़रूरत है, सेल्फ से रिलेटेड जो भी लिमिटेशंस हैं उनको ओवरकम करने की ज़रूरत है। और यहाँ पे देखिए, ये कार्ड भी कहीं सेल्फ पे फोकस करने की बात करता है। और देखिए कितनी ब्यूटीफुली कार्ड्स आपस में कनेक्टेड होते हैं। और देखिए, फिर से मैं कहूँगी कि सेल्फ को आप ज़रूर प्रायोरिटाइज़ करें, सेल्फ पे आप फोकस ज़रूर 2023 में करें। दूसरी बात, ये फादर की बात करता है। और देखिए, फादर के साथ आप अपने रिलेशनशिप को और बेटर करें, कुछ इश्यूज़, कुछ मसले हैं उनको रिजॉल्व करें, या फिर फादर का आप बहुत ख्याल रखें। देखिए Capricorns, पेरेंट्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, पेरेंट्स हमारी रूट्स हैं। जैसे एक पेड़, उसकी जड़ें जितनी मजबूत होती हैं, जितनी ज़मीन के अंदर होती हैं, उतना ही वो ऊंचा जाता है, उतनी ही वो ग्रो करता है। इसी तरीके से जितना हमारा हमारे पेरेंट्स के साथ रिलेशनशिप स्ट्रांग होता है, उतना ही हम भी लाइफ में ग्रो करते हैं। और यहाँ पे देखिए, मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आपका फादर के साथ रिलेशनशिप अच्छा नहीं है, ये पॉसिबल नहीं हो सकता कि सारे Capricorns का अच्छा ना हो, कुछ के लिए अलग है। लेकिन देखिए यहाँ पर फादर मेंशन करा हुआ है, तो ये कार्ड सिंपली कहता है कि 2023 में आप अपने फादर का बहुत ख्याल रखें, फादर के साथ ज़्यादा इंटरैक्शंस करें, ज़्यादा बात करें, और जिनका भी कुछ इशू, कुछ मसला चल रहा है वो ज़रूर उसको रिजॉल्व करें। ट्रस्ट मी, आप ये करेंगे तो ये भी एक ग्रोथ, एक प्रोग्रेस आपकी लाइफ में लेकर आएगा। कुछ के लिए हो सकता है कि आप इस पर फोकस ही कर रहे हैं क्योंकि ये फोकस एरिया का कार्ड है, जो नहीं कर रहे हैं उनके लिए यहाँ पर मैसेज है। और देखिए सेकेंड कार्ड है डिसेंडेंट। डिसेंडेंट पार्टनरशिप की बात करता है और ये कार्ड कहता है the descendant is all about the other we recognise and we can be attracted to the qualities of our descendant in others. The effect will be to experience the qualities externally through others. तो यहाँ पे देखिए सिंपली ये कार्ड कह रहा है कि आप पार्टनरशिप्स जो भी हैं उन पे फोकस कर रहे हैं या फोकस करेंगे, और जो भी देखिए क्वालिटीज़ हमें दूसरों में अच्छी लगती हैं कहीं वो हमारी क्वालिटीज़ होती हैं, और जो हमें दूसरों में नहीं अच्छी लगती हैं कहीं वो हमारी ही क्वालिटीज़ होती हैं जिन पे वर्क करने की ज़रूरत होती है। तो ये एक मैसेज आपको दे रहा है ये कार्ड। और देखिए कहीं पार्टनरशिप्स पे वर्क भी करने की बात कर रहा है, फोकस भी करने की बात कर रहा है। और पार्टनरशिप से लाइफ पार्टनर, बिजनेस पार्टनर, हर तरीके के पार्टनर आते हैं। तो देखिए हमने सेवेंथ हाउस में देखा भी कि आप या आपके पार्टनर बहुत स्ट्रिक्ट हो रहे हैं, रिजिड हो रहे हैं, फिक्सेटेड हो रहे हैं और बहुत लॉजिकली डील कर रहे हैं। तो देखिए एक हार्ट एंड माइंड का बैलेंस आप रिलेशनशिप्स में ज़रूर रखें। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आप लॉजिकल ना हो या फिर आप माइंड से ना चलें, बट आप टू मच भी लॉजिकल ना हो, आप टू मच भी माइंड से ना चलें, आप एक हार्ट और माइंड का बैलेंस ज़रूर रखें, क्योंकि देखिए रिलेशनशिप से रिलेटेड इमोशंस, फीलिंग्स बिल्कुल मिसिंग रह रही हैं। और यहाँ पे ये कार्ड हो सकता है आपको यही मैसेज दे रहा है कि थोड़ा सा बैलेंस आप ज़रूर रखें। एंड थर्ड है एलिमेंट फायर। ये कार्ड कहीं मैस्कुलिन यंग एनर्जीज की बात करता है। Fire is a symbol of creation, energy and vitality. Fire is considered to be the first element to be created on earth. It is a radiant form of energy that brings light to the world and around it. तो देखिए मैस्कुलिन एनर्जी का कार्ड सिंपली आपको ये कह रहा है कि जो भी आप चाहते हैं उसके लिए मोटिवेटेड रखें, अपने आप को मोटिवेट करते रहें और कहीं you know overall भी एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट हर चीज़ के लिए आप अपना बरकरार रखें। जहाँ पे भी आपको लगे कि थोड़ा सा आप डीमोटिवेट हो रहे हैं या एनर्जी लेवल्स लो हो रहे हैं, तुरंत आपने उसके ऊपर वर्क करना है, उसको बेटर करना है और जो भी चीज़ आप अपने लिए चाह रहे हैं उससे रिलेटेड एक्शन इनिशिएटिव्स आप ज़रूर ज़रूर लें। और अब Capricorns आप लोगों के लिए 2023 क्या ब्लेसिंग्स लेकर आ रहा है उसको देख लेते हैं। तो देखिए ब्लेसिंग्स के लिए सबसे पहला कार्ड है रिंग्स। रिंग्स कॉन्ट्रैक्ट्स, एग्रीमेंट्स की बात करता है, बॉन्ड, स्ट्रॉन्ग कनेक्शंस की बात करता है, unions, partner, counterparts, lover, like minded people, committed partner, engaged, interconnected soulmate की भी बात करता है। तो देखिए इस हिसाब से आपको हो सकता है कि आपका सोलमेट 2023 में मिल रहा है। और देखिए ये कार्ड यूनियन की बात करता है और एंडिंग बिगनिंग में भी यहाँ पर इंटीग्रेशन में मैंने आपको कहा था कि यूनियन कुछ लोगों के लिए हो रहा है और ये एक बिगनिंग हो रही है, तो कहीं ये कार्ड भी उसी चीज़ को कंफर्म कर रहा है। जिनके साथ आपका रिलेशनशिप स्ट्रांग है उनके साथ और स्ट्रांग होता हुआ दिख रहा है, जो कि एक ब्लेसिंग 2023 में रह सकती है। या मैं कह सकती हूँ कि जो आपका स्ट्रांग कनेक्शन है वो एक ब्लेसिंग आपको लग सकता है कि 2023 में रह रही है। और देखिए एंगेजमेंट भी होती हुई दिख रही है। हालांकि देखिए हमने सेवेंथ हाउस में देखा था कि जो लोग बिल्कुल भी शादी के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं देख रहे हैं या कुछ भी नहीं चल रहा है उनके लिए शादी नहीं होती हुई दिख रही है, लेकिन एंगेजमेंट हो सकती है क्योंकि यहाँ पे रिंग कहीं एंगेज्ड की बात करता है और कमिटमेंट रिलेशनशिप में आता हुआ दिख रहा है एंड आपका बॉन्ड स्ट्रांग होता हुआ दिख रहा है। कॉन्ट्रैक्ट्स, कुछ कॉन्ट्रैक्ट आप साइन कर रहे हैं, कुछ एग्रीमेंट्स हो रहे हैं, कुछ पेपर वर्क भी 2023 में हो रहा है जो कि एक ब्लेसिंग आपके लिए रह रहा है। सेकंड देखिए योगा कॉन्टेम्पलेशन की बात करता है, deep breath, centred, go within, balanced, relax, take a break की बात करता है। तो देखिए थोड़ा सा आप अपनी वेलनेस पे, अपनी हेल्थ पे ख्याल दे रहे हैं और हमने सिक्स्थ हाउस में भी देखा कि आप अपनी सेहत का अच्छा ख्याल रख रहे हैं। योगा यहाँ पे कहता है लिटरली कुछ लोग हो सकता है योगा शुरू कर रहे हैं और मैं ये नहीं कहूँगी कि सब Capricorns योगा कर रहे हैं। यहाँ पे योगा का मतलब ओवरऑल हेल्थ का ख्याल रखना हो गया, ओवरऑल एक you know अपनी वेलबींग की बात करता है जिसका आप ख्याल रख रहे हैं, जिस पे आप फोकस कर रहे हैं। और अगर आप नहीं फोकस कर रहे हैं तो बहुत क्लियरली यहाँ पर देखिए कार्ड आपको मैसेज दे रहा है। और देखिए सॉरी मैं भूल गई, ये ब्लेसिंग्स का कार्ड है, तो ये एक ब्लेसिंग 2023 लेकर आ रहा है, यानी कि आप 2023 में अपनी सेहत का बहुत ख्याल रख रहे हैं, बहुत ज़्यादा अपनी वेलनेस को आप प्रायोरिटाइज कर रहे हैं। एंड थर्ड कार्ड एमरल्ड का है। ये कार्ड हीलिंग की बात करता है, फर्टिलिटी की बात करता है, पीस की बात करता है, स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप की बात करता है। तो देखिए फिर से ये मैच्योर लव की बात करता है। तो कोई मैच्योर लव रह रहा है आपके लिए 2023 में, कोई रिलेशनशिप स्ट्रांग हो रहा है और you know जो भी आप करना चाहते हैं उसके लिए कहीं कंड्यूसिव एक एनवायरनमेंट, कंड्यूसिव सिचुएशंस आपको मिल रही हैं, हीलिंग हो रही है। और देखिए यहाँ पे टेंथ हाउस के लिए बहुत ही क्लियरली हीलिंग का कार्ड है, तो ये हीलिंग आपके प्रोफेशन, आपके करियर से रिलेटेड ज़्यादा 2023 में रहती हुई दिख रही है। एमरल्ड का कार्ड लिटरली अगर हम देखें तो हो सकता है कि कोई ज्वेलरी या लिटरली अगेन एमरल्ड कुछ लोग अपने लिए या अपने किसी लव्ड वन के लिए ख़रीद रहे हैं। एंड अब देखते हैं Capricorns की क्या सिग्निफिकेंट मंथ्स हैं आपके लिए 2023 के लिए। तो देखिए यहाँ पर जून, जनवरी एंड दिसंबर, ये आपके लिए 2023 के लिए सिग्निफिकेंट मंथ्स रहेंगे। तो ये था Capricorns आप लोगों के लिए 2023 की रीडिंग। एंड अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को ज़रूर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।